hello doston namaskar. Aaj main aapko amrud ka paudha dikha rahi hun aur amrudkepaudhe mein bhi doston main gamle mein laga hua paudha दिखाऊंगी। Doston देखिए, ये मैं एक पौधा अमरूद का लेके आई थी और मैंने इसे gamle में लगा रखा है। और जब मैं लेके आई थी दोस्तों तो ये एक बहुत छोटा सा पौधा था, अब दो फीट का हो गया है। और अभी भी ये काफ़ी इसकी ब्रांचें पतली है। तो देखिए मैंने लोहे की स्टिक से इसको बांध रखा है क्योंकि ये अभी सीधे खड़े होने लायक नहीं है, ज़्यादा इसकी स्टेम नहीं है और इसमें अमरूद लग रहे हैं तो ये एकदम टहनियाँ इसकी टूट भी सकती हैं। तो इसे मैंने एक स्टिक के सहारे बांधा हुआ है। तो देखिए दोस्तों इसमें अमरूद लग रहे हैं। दोस्तों अगर आप कोई फलदार पौधा लगाना चाहते हैं तो amrudkapoudha सबसे बेटर है, आप इसे लगा सकते हैं। देखिए मैंने सपोर्ट के सहारे इसको खड़ा किया हुआ है। तो ये जो है दोस्तों, अगर हम कोई पौधा gamle में लगा रहे हैं फलदार तो उसके लिए स्पेस ज़्यादा चाहिए होता है, बड़ा गमला चाहिए। तो मैंने इसे 18 इंची पॉट में लगा रखा है और मैंने पहले इसे छोटे में लगाया था, फिर इसकी हाइट बढ़ गई तो मैंने इसे बड़े gamle में शिफ्ट कर दिया। देखिए दोस्तों इतना बड़ा गमला है और मैंने मेरे उसमें अमरूद लग रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप अमरूद लगाना चाहते हैं या कोई भी फलदार पौधा लगाना चाहते हैं तो पहले उसकी वैरायटी का पता होना चाहिए। तो मैं दस दोस्तों नर्सरी में से ये पौधा लाई थी तो मैंने पूछा था ये कौन सी वैरायटी है, तो उन्होंने मुझे बताया था कि ये ताइवान पिंक है और इसकी एक एल फोर्टी नाइन वैरायटी भी वहाँ थी। तो दोनों ही वैरायटी अच्छी है और इसमें मैं ये लेके आई, मुझे करीब दो सौ रुपये का ये पौधा पड़ा था। और दोस्तों मैं इसके कई तीन पौधे लेके आई थी और मेरे वहाँ अमरूद लग रहे हैं इस समय उसमें। देखिए दोस्तों जब मैं लेके आई थी उस समय भी इसमें एक छोटा सा अमरूद लगा हुआ था और मैंने उसको निकाल दिया था। जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तब मैं इसे अमरूद लूँगी। तो देखिए दोस्तों मेरे वहाँ ये दूसरा पौधा मैं आपको दिखा रही हूँ और कितने अमरूद लग रहे हैं। ये भी हाइट इसकी ज़्यादा नहीं है, दो फीट है। तो दोस्तों ये अमरूद इतने बड़े साइज़ के अमरूद हैं और इसका करीब ढाई सौ से तीन सौ ग्राम का एक अमरूद होगा और ये अंदर से पिंक है, इसमें पिंक कलर है। और देखिए एक मेरे पास वाइट है, एक मेरे पास पिंक है। तो ये देखिए दोस्तों इतने बड़े बड़े अमरूद लग रहे हैं और इसकी हाइट ज़्यादा नहीं है और इसे भी मैंने लोहे की स्टिक से इसको सपोर्ट से खड़ा किया हुआ है और बिल्कुल अमरूद ज़मीन से लगे हुए हैं, बिल्कुल टच हो रहे हैं ज़मीन से। तो इस ढंग से दोस्तों हम gamle में भी अमरूद लगा सकते हैं। दोस्तों कोई भी पौधा हम फलदार पौधा लगाने के लिए हमें ज़्यादा न्यूट्रिशन प्लांट को देना होगा और जब ज़्यादा उसको न्यूट्रिशन मिलेगा तभी वो फ्रूटिंग करेगा। तो gamle में मिट्टी बनाने से पहले दोस्तों हम उसकी वेल्डन मिट्टी बनाएं जिसमें 50% गार्डन सॉइल और 50% सैंड मिल, कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार करें, जिसमें फंगिसाइड के रूप में दोस्तों आप नीम की खली मिलाएं। इस ढंग से वेल्डन मिट्टी तैयार करें और पौधे को आप gamle में लगा सकते हैं। जब दोस्तों उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाए और आपके पौधे में फूल आने लगे तो आप उसकी गुड़ाई करके थोड़ी इसमें कंपोस्ट डाल सकते हैं। हर रोज़ कंपोस्ट डालने की आवश्यकता नहीं होती। एक दफ़े आपने वेल्डन मिट्टी बना ली है दोस्तों, उसके बाद आप उसे लगा सकते हैं। देखिए कितने अमरूद लग रहे हैं दोस्तों, बहुत बड़े-बड़े अमरूद हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हैं। तो इस ढंग से आप मिट्टी बना के पौधे को लगाइए और जब भी आप कोई फलदार पौधा या फूल वाला पौधा लगा रहे हैं तो उसको धूप की आवश्यकता होती है, आप उसे धूप में रखिए। जितनी तेज़ धूप में ये पौधा रहेगा उतनी ज़्यादा ये फ्लावरिंग करेगा और जितनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी उतनी ज़्यादा इसमें फ्रूटिंग होगी। तो इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ दिन भर की धूप इस प्लांट को मिले। और देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है। तो इस ढंग से आप रखिए, क्योंकि दोस्तों gamle में ज़्यादा स्पेस नहीं होता है तो इसमें रूट नीचे की जगह जाने की जगह ऊपर की ओर आ जाती है। तो जब भी आप इसमें फल लगने लगे तो आप उसकी गुड़ाई करके 3-4 इंच मिट्टी निकाल दीजिए और जो ऊपर की जड़ें भी ऊपर की ओर आ रही हैं उनको भी आप कट कर सकते हैं। जो बारीक जड़ें निकल रही हैं उनको आप कट कर सकते हैं और उसमें फिर से गोबर की खाद मिलाकर आप मिट्टी भर सकते हैं। तो उसमें भर दीजिए और जिससे कि आपके उस पौधे को पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा और न्यूट्रिशन जब वो पूरा मिलेगा तो उसमें फल भी अच्छे आएंगे। तो इस ढंग से आप gamle की मिट्टी में गोबर और जो भी कंपोस्ट आप डाल रहे हैं वो डालकर मिट्टी तैयार करें। दोस्तों ये जो पौधा मैं आपको दिखा रही हूँ फुल ऑर्गेनिक है और मैंने इसमें कोई भी ऐसा केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डाला है और मैं कोई भी इसमें नहीं डालती हूँ। इसमें देख मैं फुल ही ऑर्गेनिक ही इसको बना रही हूँ। तो इसमें मैंने कोई भी ऐसा फर्टिलाइज़र नहीं डाला है, सिर्फ गोबर की खाद और उसमें मस्टर्ड केक मिलाकर मिट्टी तैयार की थी और उसे मैंने फिर इसमें लगा दिया है।
अब मैं इसमें केले के चिक्कल का फर्टिलाइज़र डाल देती हूँ। मस्टर्ड केक का मैं इसमें डालूँगी, अभी मैंने नहीं डाला है क्योंकि अभी मेरी मिट्टी काफ़ी वेल डन थी तो इस समय मैंने नहीं डाली है। अब मैं बाद में फरवरी में इसमें डालूँगी। तो देखिए दोस्तों कितना बड़े अमरूद लग रहे हैं। तो इस ढंग से आप वेल डन मिट्टी बना के आप पौधा लगाएं। और दोस्तों ड्रेनेज होल का विशेष ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग ना हो। अगर पानी इस gamle में ठहरेगा तो इसमें वाइट रंग की फंगस लग जाती है, जिससे पौधा धीरे धीरे ख़राब हो जाता है। देखिए दोस्तों इस ढंग से आप मिट्टी तैयार करें। दोस्तों इसमें कीटनाशक के रूप में केवल आप नीम की, नीम ऑयल का स्प्रे करिए और कोई भी ऐसे कीटनाशक इसमें दवाई ना डालें जिससे कि आपके जो ये फ्रूट हैं वो ज़्यादा जहरीले ना हो जाएं। इसमें फुल ऑर्गेनिक ही इसे रखें। नीम ऑयल नुकसान नहीं करता है, ऑर्गेनिक है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे इस प्लांट में कर सकते हैं। और पानी ज़्यादा gamle में नहीं ठहरना चाहिए। अगर gamle में पानी ठहरा तो इसमें फंगस लग जाएगी। ज़्यादा फंग-, फंगस प्लांट में लग जाती है, वाइट फंगस लग जाती है तो प्लांट धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। तो इसमें पानी ओवर वाटरिंग ना करें और पानी भी कम ना होने दें, क्योंकि अगर पानी कम होगा तो इसकी पत्तियां झूल जाएंगी और पीली होकर गिर जाएंगी। तो पानी बराबर उसमें बना रहना चाहिए मॉइस्चर, जिससे कि जितना मॉइस्चर बना रहेगा पौधे में उतना पौधा स्वस्थ रहेगा, उतनी अच्छी फ्रूटिंग करेगा। तो देखिए दोस्तों, दोस्तों अगर आप उसे ज़मीन में लगा रहे हैं तो डेढ़ बाई डेढ़ का गड्ढा करके आप उसमें मिट्टी बाहर निकाल लें और फिर मिट्टी में आप आधी कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी को भर दें और उसमें नीम की खली ज़रूर मिलाएं और उस गड्ढे को फुल भर दें फिर खाद से, और उसके बाद उस गड्ढे में पानी भर दें। एक दिन ऐसे ही छोड़ दें, दूसरे दिन फिर आप होल करके प्लांट को लगा दीजिए। आपका प्लांट कभी नहीं सूखेगा और इस ढंग से आप अपने प्लांट को बचा सकते हैं। अगर आपने ऐसे ही गड्ढे में मिट्टी डालकर आपने लगा लिया दोस्तों तो आपका प्लांट सूख भी सकता है, परंतु आप जब गड्ढे में पानी भर देंगे तो आपका प्लांट कभी भी नहीं सूखेगा और मिट्टी काफ़ी दिनों तक मिट्टी में नमी बनी रहेगी, जिसके कारण आपका प्लांट नहीं मरेगा। तो इस ढंग से आप अमरूद के पौधे को लगा सकते हैं और उसमें अधिक से अधिक फ्रूटिंग ले सकते हैं। gamle में थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा रखना पड़ता है कंपोस्ट का, और gamle में अगर आप उसकी गुड़ाई करके आप हल्की कंपोस्ट उसमें डालते रहेंगे तो gamle में भी आप अमरूद ले सकेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपके gamle में फ्रूटिंग होगी और अधिक अधिक आप फल ले सकेंगे। तो देखिए दोस्तों कितने ज़्यादा अमरूद मेरे वहाँ लगे हुए हैं।
बहुत ज़्यादा। तो इस ढंग से आप gamle में अमरूद ले सकते हैं। दोस्तों, इसमें समय समय पर आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए, जिससे कि प्लांट में कोई भी कीड़े मकोड़े और या कीट पतंगे, फंगस इत्यादि न लग पाएँ। तो समय समय पर आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे करिए। और जब पानी डालें दोस्तों तो स्प्रे के माध्यम से पानी डालें। स्प्रे के माध्यम से पानी डालने से पौधे आधे साफ़ हो जाते हैं और जिससे कि फंगस का अटैक भी पौधों में नहीं होता है। तो इस ढंग से आप अमरूद के पौधे को gamle में लगा सकते हैं और गमले से अधिक से अधिक फ्रूटिंग ले सकते हैं। कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है दोस्तों ये पौधा, देखिए कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। ये, ये देखिए दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो बना सकूं। और देखिए दोस्तों, दोस्तों मैं इसकी कटिंग करूंगी और जब इसकी ग्रोथ फरवरी में शुरू हो जाएगी तो फिर भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे प्लांट की ग्रोथ कैसी रही और प्लांट कैसा रहा। तो ये देखिए दोस्तों, समय समय पर आप अपने प्लांट की कटिंग करते रहे, जिससे कि प्लांट बुशी हो जाएगा और जितना घना प्लांट होगा उतनी अच्छी इसमें ये फल लगेंगे। देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और जब अपने लगाए हुए किसी पेड़ पौधों में फल या फूल लगते हैं दोस्तों तो बहुत खुशी होती है, उस खुशी को मैं बयां नहीं कर सकती। तो ये अपने आप में ही एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसे आप gamle में आसानी से उगा सकते हैं। अगर आप ज़मीन में लगाएंगे तो दोस्तों ज़मीन में भी काफ़ी, ज़मीन में तो काफ़ी इसके फ्रूटिंग होती है और पूरा पेड़ ये फलों से भरा रहता है। देखिए आप, ये जो पौधा है ग्राफ्टिंग का है और आप इसे ग्राफ्ट से भी, ग्राफ्टिंग वाला ही पौधा लें। जब भी लें आप ग्राफ्टिंग वाला ही लें, जिससे कि आपके gamle में पौधा लगाते ही आपके फल देना शुरू हो जाए और आप कम समय पर अधिक फल अपने प्लांट से ले सकें। तो देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और अमरूद के पौधे में ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं होती है दोस्तों, कम मेंटेनेंस वाला पौधा है और आसानी से ग्रो हो जाता है और इसमें फल भी ज़्यादा लगते हैं। देसी वैरायटी में दोस्तों फल तो खूब आते हैं, परंतु उसको फल आने में काफ़ी लंबा समय लग जाता है, चार पाँच साल लग जाते हैं तब कहीं जाके उसमें फ्रूटिंग होती है। और अमरूद का साइज़ भी इतना बड़ा नहीं होता है, छोटा होता है और समय काफ़ी लगता है, काफ़ी लंबे समय के बाद ही उसमें फल लगते हैं। तो आप अच्छी वैरायटी के अमरूद लगाइए। और देखिए दोस्तों कितना बड़ा साइज़ हो रहा है, देखिए।
बहुत अच्छे अमरूद हैं ये, देखिए। Thank you दोस्तों।